यानी अगर हम pakistan की एजेंसी के होते तो ये हमें रिकॉर्डिंग करने देते ना, तो अगर ये हमें रॉ का समझ रहे हैं या ये समझ रहे हैं हम किसी और एजेंसी से, मुझे समझ नहीं आती कि ऐसी वहां पे कौन सी सिक्योरिटी की चीज है जो ये छुपा रहे हैं, ऐसी कौन सी बात है। ये सिर्फ ये छुपा रहे हैं कि वहां पर हालत खराब है लोगों की, लोगों के पास खाने को नहीं है, उधर से लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनके वहां पे प्रोटेस्ट रैलीज निकल रही हैं, ये वो छुपा रहे हैं। लोग अपने दुख बताना चाहते हैं, ये वो नहीं बताने देते, जो शॉपकीपर्स थे उनको नहीं बोलने दे रहे थे। और उसके बाद ये समझते हैं कि दूसरी साइड का कश्मीर भी इनके साथ मिल जाएगा और फिर ये पता नहीं इनकी बल्ले बल्ले हो जाएगी। मुझे तो समझ नहीं आती नशा कौन सा करते हैं कि जिससे इनको ये सारी चीजें जो है वो समझ में आती हैं और इनको लगता है ऐसा हो जाएगा। क्योंकि अमित शाह साहब और मोदी जी दोनों जो हैं उनको कहा जाता है कि ये दोनों गुजराती हैं और गुजराती फैमिलीज जो है वो बहुत ज्यादा फोकस रखते हैं बजट पे। और साथ साथ क्योंकि मैं भी बहुत से गुजराती फैमिलीज को जानती हूँ जो कराची में हैं, और क्योंकि मैं भी कराची से बिलोंग करती हूँ तो इस वजह से मुझे मालूम है कि वो पैसों को बचाते भी हैं। शायद ये वजह है कि लोग ये सब कुछ कर पाए। और एक टाइम ऐसा आएगा, बल्कि ऐसा ही टाइम अब आएगा कि ना तो जंग होगी, ना कोई स्ट्राइक होगी, ना कोई एक दूसरे के ऊपर एयर स्ट्राइक करेंगे, ना कोई अटैक करेंगे। सर जो है साजिद तारड़ साहब भी कहते हैं कि bharat से कुछ सीख लें, bharat से कुछ कॉपी कर लें, तो मेरा ख्याल है वो हमें करना चाहिए और ये एक बहुत अच्छा स्टेप है जो इंडियन गवर्नमेंट ने लिया है।
ठीक है, आपने बोला pakistan की जो प्रायोरिटीज हैं, हमारी गवर्नमेंट की जो प्रायोरिटीज हैं या जो सोच है, उसका अंदाजा इधर से ही हो जाता है कि हमें अगर आईएमएफ से फंड मिलता है तो हम 40 करोड़ का फ्लैग अनाउंस कर देते हैं कि भाई हम 40 करोड़ का फ्लैग बनाने जा रहे हैं, इधर से आइडिया हो जाता है। और वो फ्लैग फिर भी नहीं बना, उसकी क्या रीजन हो सकती है? मतलब वो फ्लैग हमें नजर नहीं आया, वो 40 करोड़ किधर गए, किसी ने उसके ऊपर सवाल ही नहीं किया।
हो सकता है कि ना बनाया हो, जब इतना ज्यादा लोगों ने क्रिटिसाइज किया हो तो हो सकता है उन्होंने इस बात को जो है रोक दिया हो, वरना अगर बनाया होता तो कहीं ना कहीं नजर तो जरूर आता है। लेकिन जैसे आप कह रहे हैं बिल्कुल गलत जगह पे पैसा इन्वेस्ट करते हैं और वो करके अपनी बेवकूफ होने का हम मजीद सबूत देते हैं और पैसा जाया करते हैं।
बिल्कुल
लेकिन अगर इन्होंने नहीं बनाया है तो मैं कहती हूँ बहुत अच्छा किया, शुक्र है कि इन्होंने कहीं जाके तो कोई अपना एक गलत काम जो है उसको रोका है।
ठीक है मैम, और मैं इसी न्यूज में ये पढ़ रहा था कि तकरीबन 30 से 40% जो कह लें बजट है वो बचाया गया है। जो three D post office, three D printed post office बनाया है, उसमें जो लागत आई है 30 से 40% बचा ली गई है। क्या समझती हैं, एक तो वो मॉडर्नाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को दिन ब दिन बेहतर कर रहे हैं, और दूसरा अपनी इकोनॉमी के अंदर भी वो काफी हद तक वो इस चीज को जाहिर कर रहे हैं, शो कर रहे हैं, जिस तरीके से वो बचत करते नजर आ रहे हैं।
देखिए, होना तो यही चाहिए, जो चीज भी प्लान की गई हो सबसे पहले तो ये कि उसी बजट में हो और अगर हो सके तो उस बजट से पहले ही जो है वो कंप्लीट हो जाए। ये तो किसी भी कंट्री के लिए या अगर इंडिविजुअल भी हो तो उनके लिए फायदा ही देती है। अब हमारे यहाँ आप देखें बीआरटी प्रोजेक्ट जो है वो चलता चला जा रहा था और उसके बाद उसकी जो लागत है वो कहाँ से कहाँ पहुंच गई और कितने सालों हो गए आज तक वो कंप्लीट नहीं है। यही कहा जाता है कि अभी भी उसमें काम चल रहा है, तो इस वजह से भी बहुत सा पैसा जो है वो जाया हो जाता है। लेकिन इस वक्त क्योंकि अमित शाह साहब और मोदी जी दोनों जो हैं उनको कहा जाता है कि ये दोनों गुजराती हैं और गुजराती फैमिलीज जो है वो बहुत ज्यादा फोकस रखते हैं बजट पे। और साथ साथ क्योंकि मैं भी बहुत से गुजराती फैमिलीज को जानती हूँ जो कराची में हैं, और क्योंकि मैं भी कराची से बिलोंग करती हूँ तो इस वजह से मुझे मालूम है कि वो पैसों को बचाते भी हैं। शायद ये वजह है कि लोग ये सब कुछ कर पाए।
ठीक है, इस चीज ये सारी जो हमने डेवलपमेंट देखी, इसके अंदर मैंने एक चीज बहुत बहुत गौर से देखी कि जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हैं या जो उनकी गवर्नमेंट है, जो भी डेवलपमेंट करती है अपनी पब्लिक को बहुत बेहतर तरीके से साथ एंगेज रखती है। जैसे पीएम मोदी ने ट्वीट की, उन्होंने बोला कि हर इंडियन इस पोस्ट ऑफिस के ऊपर फख्र महसूस करेगा, इंडियन होने पे फख्र महसूस करेगा। आपको नहीं लगता कि जब ऐसी डेवलपमेंट देखते हैं तो कहीं ना कहीं अपनी कंट्री के लिए जज्बा, मोहब्बत और बढ़ता है, अपनी कंट्री को और दिल करता है कि इसके लिए सर्व किया जाए, और इंडिया वाले इसी वजह से यूनाइटेड होते नजर आ रहे हैं, इंडिया वाले इसी वजह से इंटरनेशनल लेवल पे या अपने किसी भी प्लेटफॉर्म पे, social media, main stream media पे एक होके हमें बात करते नजर आते हैं कि भाई हम इंडियन एक हैं, जो इश्यूज हमारे आपस में हैं वो हैं, लेकिन जिधर इंडिया की बात आएगी तो वहां पे हम सब एक हैं।
मेरा ख्याल है वो हमें पहले भी एक ही नजर आते थे, चाहे वो अभी ये वाली डेवलपमेंट ना भी हुई होती, उससे पहले की भी जो थी, तब भी हमने अगर हम किसी और कंट्री में भी जाएं और कोई इंडियन अगर हमें मिले और हम उनसे बात करें और पूछें कि जी आप कहाँ से हैं, तो वो कहते हैं इंडिया से। वो कौन सी सिटी कौन सी स्टेट है वो बाद में बताते हैं। pakistan pakistani से अगर आप कहीं मिले और आप पूछें तो वो पहले अपनी सिटी बताएंगे, पहले अपना प्रोविंस बताएंगे, pakistan वो लास्ट में कहते हैं।
नहीं नहीं नहीं, एक चीज एक चीज आपने मिस की।
तो एक एक रीजन
अगर पूछा जाए आप कौन हैं तो वो शायद कहते हैं हम इंडियन हैं, और हम कहते हैं कि हम मुस्लिम हैं, और फिर उसके बाद सिटी बताते हैं। ये चीज भी बीच में आप देखते हैं। <laughs>
नहीं, मुस्लिम कहता तो मुझे कोई नहीं मिला, लेकिन हाँ ये जरूर है कि लाहौर, कराची या आ, कोई और सिटी जरूर बताते हैं, लेकिन किसी ने इत्तेफाक है मुझे किसी ने नहीं कहा कि मुस्लिम है, लेकिन आ, ये जरूर है कि pakistan का नाम आखिर में लेते हैं, पहले अपनी सिटी वगैरह बता देते हैं। और इंडियन वैसे भी जाहिर है अगर आप आपकी कंट्री जो है वो सक्सेसफुली आगे बढ़ रही हो तो एक कॉन्फिडेंस आ जाता है और आप उस कॉन्फिडेंस के साथ बात करते हैं। pakistan के साथ अनफॉर्चुनेटली हमेशा से ये रहा कि कभी हम आगे बढ़ ही नहीं पाए, चाहे वो इकोनॉमी को ले लें चाहे टेररिज्म को ले लें, हर चीज की वजह से हम पीछे ही रहे। और अगर हम कहीं जाते भी हैं, आपको मालूम ही है हमारे पासपोर्ट की जो इज्जत है, यानी कि फोर्थ वर्स्ट पासपोर्ट में उसका शुमार होता है, चौथे नंबर पर है बदतरीन पासपोर्ट्स में। तो जाहिर है उससे हमें फर्क पड़ता है और पड़ना भी चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जिन लोगों के हाथ में पावर है वो इस बारे में नहीं सोच रहे।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस हमारा कम हो जाता है कि मतलब हम अगर बताएंगे pakistani है तो कोई ये ना कह दे कि आप वही pakistani है जिसके बारे में टेररिज्म के हवाले से बात की जाती है, या वही pakistani है जिसमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं रहती, या वही pakistani है जो बहुत सी इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से कॉन्फिडेंस लूज होता नजर आता है। हम बात करें काराकोरम हाईवे की, हम बहुत फख्र से ये कहते थे, कहते हैं और कहते रहेंगे कि भाई दुनिया की सबसे ऊंची हाईवे हमारे पास है, चाहे वो चाइना की कोलैबोरेशन के साथ बनी हो, लेकिन अब ये भी रिकॉर्ड इंडिया वालों के पास जाता नजर आ रहा है। खबर ये आ रही है, सुनने में ये आ रहा है कि लद्दाख में इंडिया जो है वो India to get to get world highest road tunnel और फिर उसके बाद फाइटर जेट बेस भी बनाने जा रहे हैं।
देखिए, बिल्कुल इंडिया तो इस तरह के बहुत से काम कर रहा है, चाहे वो लद्दाख हो, चाहे वो बाकी के एरियाज हो इंडिया के, वहां पे काम किया जा रहा है। लेकिन हमारे यहाँ जैसे हम देखते हैं कि चाहे कश्मीर हो या चाहे कोई और हमारा टूरिस्ट पॉइंट हो, वहां पर हम इतना ज्यादा कुछ काम करते, इवन रोड्स भी ठीक करते हुए दिखाई नहीं देते कि अगर हम वहां पे रोड्स ही बना रहे हों या कुछ कर रहे हो जिससे कि लोगों को आने जाने में आसानी हो। तो इंडिया जो है बहुत सा उनका जो पैसा है वो ये भी कहते हैं कि टूरिज्म के जरिए भी आता है, क्योंकि पूरी दुनिया के टूरिस्ट वहां पे आते हैं और वो वहां पे सिक्योर फील करते हैं, आराम से वो जा सकते हैं, उनको ये डर नहीं लगता कि यहाँ पे कोई क्राइम हो जाएगा, कोई हमें मार देगा या कोई कुछ छीन लेगा। इस किस्म की चीजें उनके अंदर नहीं होती। इस वजह से भी हम देखते हैं कि वो ज्यादातर काम ऐसे करते हैं कि जिसमें वो एयरपोर्ट्स अच्छे बनाए, अपनी रोड्स अच्छी कर रहे हैं, बहुत काम कर रहे हैं। लेकिन pakistan में ऐसा होता हुआ कुछ दिखाई नहीं दे रहा। इसी वजह से ना तो कोई यहाँ पर आता है, आप फॉरेनर्स को भी छोड़ दें, pakistani जो बाहर रहते हैं, जो किसी भी कंट्री में रहते हैं, बहुत टाइम से रहते हैं, वो अपनी फैमिलीज को लेके pakistan नहीं आते कि चलो pakistan की सैर कराते हैं या pakistan में कोई एरिया दिखाते हैं, कहीं पे ले जाते हैं, क्योंकि उनको पता है रोड्स ठीक नहीं होंगी, सिक्योरिटी अलग नहीं होगी, हो सकता है कोई उनका बैग छीन ले, कोई उनको मार डाले, कोई टेरर अटैक हो जाए, कुछ हो जाए। इस वजह से भी pakistan की ये हालत है कि यहाँ पे कोई आना नहीं चाहता, बल्कि जो लोग यहाँ पे मौजूद है वो भी यही सोचते हैं कब चांस मिले और हम बाहर चले जाएं और हमें दोबारा ना आना पड़े यहाँ पे। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, जबकि इंडियंस जो है अगर कोई बाहर चले भी जाते हैं, ऐसा नहीं कि इंडियंस नहीं जाते, लेकिन वो अपनी कंट्री वापस भी आना चाहते हैं, आ भी सकते हैं और उन्हें किसी किस्म का कोई डर खौफ भी नहीं होता जो कि पाकिस्तानियों के अंदर है।
ये बिल्कुल ये चीज नोट करने में आई और आजकल तो काफी ट्रेंड बनता नजर आ रहा है कि pakistan से बाहर जाते लोग नजर आ रहे हैं, यूथ खास तौर पे। मैम हम ये बात नहीं करते, डेफिनेटली इंडिया की इकॉनमी बड़ी है, वो अफोर्ड कर सकते हैं नए नए प्रोजेक्ट, नई नई डेवलपमेंट, लेकिन अगर सिर्फ कश्मीर की या वो एरियाज जो हमें यहाँ पे डिस्प्यूटेड एरियाज हैं, जैसे कश्मीर हो गया, गिलगित हो गया, ऐसे एरियाज में हम लोग डेवलप नहीं कर डेवलपमेंट नहीं करते, जबकि नारे सबसे ज्यादा हम लगाते हैं। वो लोग वहां पे कश्मीर में जो डेवलपमेंट है आपके सामने है, इंडिया साइड कश्मीर में दुनिया का हाईएस्ट रेलवे ब्रिज जो है वो वहां पे बनता नजर आता है। इसके अलावा वहां पे थ्री जी की सर्विस जो मौजूद है वो आपको नजर आएगी। वहां पे जितनी बड़ी तादाद में टूरिज्म आ रहे हैं, टूरिस्ट टूरिज्म को प्रमोट किया जा रहा है, टूरिस्ट आ रहे हैं, वो सबके सामने है। क्या समझती हैं सिर्फ कश्मीर के हवाले से, बाकी pakistan में नो डाउट हम कंपैरिजन नहीं कर सकते, इवन कश्मीर में भी नहीं कर सकते, लेकिन कुछ तो हम भी काम करें कश्मीर में, जो हमारे साइड पे कश्मीर है डेवलपमेंट का।
देखिए, होना तो बिल्कुल चाहिए, ना सिर्फ ये कि कश्मीर में बल्कि बाकी pakistan में भी डेवलपमेंट का काम होना चाहिए और वहां पर भी रोड्स वगैरह ठीक होनी चाहिए, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान हो, चाहे वो कश्मीर हो, चाहे वो दूसरे नॉर्दर्न एरियाज हो, कैलाश हो। कैलाश के लोग अ, लोगों को मैं जानती हूँ, वो बहुत परेशान होते हैं कि रोड नहीं है वहां पे, बहुत मुश्किल होती है। कश्मीर में भी कुछ नहीं है, बल्कि आप अ, अगर मेरे चैनल पे देखें तो एक अ, मेरे ख्याल एक डेढ़ साल पहले एक अ, जो अ, यानी मोबाइल कंपनी थी, उन्होंने जो है वो अ, वीडियो करवाई थी कि जी हमारे वहां पे टावर जो है वो लगाने के लिए जो है वो हमें पैसे बढ़ा के बताए जा रहे हैं और हमारी मदद नहीं की जा रही, जिसकी वजह से वहां पर मोबाइल सर्विसेज जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो इफेक्ट पड़ता है उनको। आप अगर वहां पर जाएं तो आपका मोबाइल नहीं चलता, आप किसी से बात नहीं कर सकते, बहुत मुश्किल होती है। जब मैं कश्मीर गई थी आ, तीन चार साल पहले वहां पे शो बनाने के लिए, तो बहुत मुश्किल हो रही थी कि इस्लामाबाद में मैं लोगों से कैसे बात करूं, कैसे कम्युनिकेट करूं कि क्या हो रहा है। और साथ साथ वहाँ रोड्स भी बहुत खराब थी, बल्कि एक जगह तो गाड़ी रोक कर बहुत दूर तक हमें जो है वो पैदल जाना पड़ा था क्योंकि रोड बनी हुई नहीं थी। जगह जगह पर नाके लगे हुए हैं, पुलिस वाले बैठे हैं, फौज बैठी हुई है। जो मार्केट है वहां पे आप अगर जाएं और किसी से बात करने की कोशिश करें तो वो लोग कहते हैं जी हमें एजेंसीज ने मना कर रखा है कि बात ना की जाए मीडिया के साथ। तो इस किस्म की पाबंदियां भी लगा रखी हैं। कोई डेवलपमेंट का काम नहीं है, कोई मार्केट, कोई आपको खास हॉस्पिटल या यूनिवर्सिटी या इस किस्म की चीजें आपको वहां दिखाई नहीं देती। लेकिन अ, हमारे यहाँ जो है, हम इस वजह से नहीं कि कोई डिस्प्यूटेड एरिया है तो काम नहीं कर रहे, हम बाकी कौन सी जगह पे काम कर रहे हैं, बाकी हमने कौन सी ऐसी सिटी, कौन से ऐसा टाउन है जिसको हमने कोई न्यूयॉर्क बना दिया हो। ये सिर्फ कहते हैं, बातें करते हैं। जो भी पॉलिटिशियंस आते हैं किसी भी पार्टी से हो, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे नवाज शरीफ हो या जरदारी साहब हो या इवन डिक्टेटर्स आ जाएं, कोई कुछ भी नहीं करता। इस्लामाबाद भी आपको थोड़ा बहुत इसलिए बना संवरा नजर आता है कि ये एक प्लान सिटी है और इसको एक डिक्टेटर ने प्लान करके और उसके बाद बनाया गया था। अब ये भी खैर बहुत खराब हो गया है, लेकिन बहरहाल आपको ये फिर भी थोड़ा सा संभला हुआ दिखता है। लेकिन बाकी जगह कश्मीर में तो ये कोई पैसा इन्वेस्ट नहीं कर रहे। हालांकि दूसरी तरफ हम देखते हैं कि bharat पैसा लगाए चला जा रहा है और एक टाइम ऐसा आएगा, बल्कि ऐसा ही टाइम अब आएगा कि ना तो जंग होगी, ना कोई स्ट्राइक होगी, ना कोई एक दूसरे के ऊपर एयर स्ट्राइक करेंगे, ना कोई अटैक करेंगे, उसके बगैर ही जो है bharat हमारी साइड का जो कश्मीर है वो भी जीत जाएगा। क्योंकि जब वो इतना ज्यादा डेवलप कर देंगे अपनी साइड को, इतने ज्यादा लोग वहां पे खुशहाल नजर आएंगे, तो यहाँ वाले जो कश्मीर के लोग हैं जो बेचारे इतनी परेशानी में हैं, वो तो भाग भाग के उधर ही जाएंगे ना। वो तो कहेंगे भाई हमें उन्हीं के साथ जोड़ दो, क्योंकि तुम लोग तो कुछ कर नहीं सकते हमारा, हमने तो उनका और बुरा हाल कर दिया, बजाय इसके कि हम उधर भी कुछ करते।
यहाँ तक मुझे एक फैमिली ने बताया था जो बॉर्डर के नजदीक रह रहे थे कि उन्होंने कहा कि जब परवेज जनरल परवेज मुशर्रफ की गवर्नमेंट थी तो उनको फिर भी कुछ चीजें दी गई थी कि अगर बॉर्डर के दूसरी साइड से कोई फायरिंग हो या कुछ हो तो उससे बचाव के लिए उनको सामान दिया गया था। उन्होंने कहा उसके बाद वो भी नहीं दिया गया है, उनके लोग जख्मी होते हैं, मर भी जाते हैं, एम्बुलेंस भी नहीं है, और एम्बुलेंस आए कैसे क्योंकि रोड ही नहीं बनी हुई, तो वो वहां से अपने घरों से लेके और न जाने कितनी दूर तक बेचारे पैदल लेकर आते हैं। ये हाल हमने कश्मीर का किया हुआ है। मुझे तो एक कश्मीर कमेटी के चेयरमैन भी मिले थे कुछ साल पहले, मेरे ख्याल है छह या सात साल पहले किसी इवेंट में मुझे मिले, तो किसी ने इंट्रोड्यूस कराया कि जी ये कश्मीर कमेटी के चेयरमैन है। तो मैंने वैसे ही मजाक में आ, मैंने उनसे कहा कि सर आप क्या करेंगे, मतलब उधर का कश्मीर लेना है? कहते हाँ। मैंने कहा क्या करेंगे, यहाँ क्या किया है? तो वो कोई जवाब नहीं दे सके मुझे, वो मतलब वैसे हंस के चुप हो गए। तो हालांकि उस मैं बिल्कुल नई नई फील्ड में आई थी, लेकिन मुझे बोलने की हमेशा से आदत है, तो मैंने उनसे इसी तरह इसी किस्म का क्वेश्चन किया और वो बगैर जवाब दिए चले गए। तो मैं आज भी वही सवाल करती हूँ, चाहे जो भी कश्मीर कमेटी का चेयरमैन है, कि आपने करना क्या है दूसरी तरफ का कश्मीर लेकर, यहाँ पे कौन से जो है दूध और शहद की नहरें बहा दी हैं जो अब उनके लिए भी बैठे हुए, जबकि यहाँ पे लोगों का इतना बुरा हाल है। मैं तो कहती हूँ कि कभी आपको वहां पे जाकर भी वीडियो बनानी चाहिए, वैसे बनाने नहीं देंगे लोग, मैं खुद बड़े जुगाड़ लगा के गई थी, लेकिन ये कि जगह जगह पे रोकते हैं।
नहीं, आपने शायद मेरी आपने सीरीज मेरी सीरीज देखी होगी, मैंने कश्मीर का विजिट किया है, दस पंद्रह दिन हम वहां पे रहे और बहुत से ऐसे मकामात पे हमने वीडियो रिकॉर्ड की।
हम्म।
कुछ मकामात पे कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पे इशू रहा, रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते।
हाँ।
इवन हमने रिकॉर्डिंग की, हमने रिकॉर्डिंग की, हमसे वो डिलीट करवाई गई और वो किया, सारे मामला हुए।
हाँ। हाँ। नहीं, क्यों डिलीट करवा रहे हैं? मेरा यही सवाल है, क्यों नहीं करने दे रहे? जब मैं भी गई थी मुझे बहुत मुश्किल की इन्होंने रिकॉर्डिंग नहीं करने दी, आप भी गए, आपकी डिलीट करवा दी, क्यों डिलीट करवा दी? क्या छुपा रहे हैं? ऐसी क्या बात है जो दिखाना नहीं चाहते? बताएं ना कि जी वहां पे बहुत जबरदस्त काम हो रहा है, दिखाएं।
वो कहा ये जाता है, कहा ये जाता है सिक्योरिटी इशू है, ये ना हो कि आप कोई किसी एजेंसी के हों तो फिर आप हमारे यहाँ से रिकॉर्डिंग करके जाओगे तो।
अरे हमें अब india वाले जो हैं, हमारे अच्छे से अच्छे दोस्त जो हैं, वो हमें pakistan की एजेंसी का कभी कभार बोल देते हैं, जो कि सुन के बड़ा बुरा लगता है कि यार क्या हो गया।
<laughs>
तो अब हमारे इधर pakistan वाले जो है, अब हमें क्या रॉ की बताएंगे, क्या कहेंगे, कौन सी एजेंसी के हैं हम?
हम्म,
यानी अगर हम pakistan की एजेंसी के होते तो ये हमें रिकॉर्डिंग करने देते ना, तो अगर ये हमें रॉ का समझ रहे हैं या ये समझ रहे हैं हम किसी और एजेंसी से, मुझे समझ नहीं आती कि ऐसी वहां पे कौन सी सिक्योरिटी की चीज है जो ये छुपा रहे हैं, ऐसी कौन सी बात है। ये सिर्फ ये छुपा रहे हैं कि वहां पर हालत खराब है लोगों की, लोगों के पास खाने को नहीं है, उधर से लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनके वहां पे प्रोटेस्ट रैलीज निकल रही हैं, ये वो छुपा रहे हैं। लोग अपने दुख बताना चाहते हैं, ये वो नहीं बताने देते, जो शॉपकीपर्स थे उनको नहीं बोलने दे रहे थे। और उसके बाद ये समझते हैं कि दूसरी साइड का कश्मीर भी इनके साथ मिल जाएगा और फिर ये पता नहीं इनकी बल्ले बल्ले हो जाएगी। मुझे तो समझ नहीं आती नशा कौन सा करते हैं कि जिससे इनको ये सारी चीजें जो है वो समझ में आती हैं और इनको लगता है ऐसा हो जाएगा। भाई आप सच सच बोलिए, सच बोलने में एक तो आपको दो बार सोचना नहीं पड़ता, और दूसरा ये कि आप चीजें ठीक कीजिए ना, दुनिया देख रही है। अब आप देखें वहां पर जो है डिफरेंट कंट्रीज के लोग जा रहे हैं इंडियन साइड के कश्मीर पे, यहाँ पे भी बुलाइए, यहाँ भी दिखाइए, उन्हें पता चले यहाँ आपने क्या काम किया।
ऐसे ही है।
अगर आप करेंगे काम ठीक है, अपने बजट में करें, मैं ये नहीं कह रही कि india वाला बजट हमारा होगा, लेकिन कुछ तो काम करते हुए दिखाई दे, कुछ रोड्स बने, कुछ उन लोगों के प्रॉब्लम सॉल्व हो। ऐसे थोड़ी कि आपने अजीब किस्म का मतलब एक तरह का वो जैसे कहते हैं कब्जा करके रखा है और उसके बाद उन लोगों को जीने भी नहीं दे रहे।
बल्कि आपने बोला कि टूरिस्ट जा रहे हैं, अरब इन्फ्लुएंसर वहां पे जा रहे हैं और वहां पे जाके प्रॉपर india साइड कश्मीर में जाके वीडियो बनाते हैं, जो कि उधर के लोगों से बात करते हैं, बच्चों से बात करते हैं और वो कहते हैं कि भाई हम तो यहाँ पे बहुत खुश हैं, हम इंडियन कश्मीरी हैं, हम प्राउड इंडियन कश्मीरी हैं।
हम्म।
और ये अरब इन्फ्लुएंसर अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ये चीजें डालते हैं, पूरी दुनिया देखती है इन चीजों को।
बिल्कुल ऐसा है। अब वो जमाना तो नहीं है ना कि कोई चीज किसी को पता नहीं लगेगी। लोग अब यही कर रहे हैं और डिफरेंट आप देख रहे हैं कि जी ट्वेंटी और कौन कौन सी मीटिंग्स वहां पर हो रही हैं। क्या हम कोई मीटिंग कर सकते हैं अपनी साइड के कश्मीर में? अगर हम कोई ओआईसी ओआईसी को ले जाएं, वो जाएंगे ये या हबीबी करते हुए वापस भाग जाएंगे सारे शेख, ऊपर से छित्तर अलग मारेंगे इनको, क्योंकि उनमें से बहुत सारे तो ऐसे ना जिनसे हम पैसा मांग रहे होते हैं, उनको अगर हम इन रोड्स के ऊपर से लेकर जाएंगे और वहां पहुंचाएंगे, आपको पता है वहां पे कोई एयरपोर्ट जो है वो ऑपरेट नहीं कर रहा है, तो जाहिर है इनको बाय रोड लेके जाएंगे, और जब बाय रोड लेके जाएंगे तो वो जितने जो है ना बकरे दुम्बे खाए होंगे ना इन्होंने शेखों ने, वो सारे इनके हजम हो जाने, और फिर उन्होंने इनको इतने छित्तर मारने के ये याद करेंगे।
और कुछ नहीं, ओआईसी की मीटिंग। सेकेंडली मैम, मेन चीज ये है वो आएंगे भी सही, क्योंकि जैसे वो जैसे उनके रिलेशन india के साथ बेहतर से बेहतरीन होते नजर आ रहे हैं, india साइड कश्मीर में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो वो pakistan साइड कश्मीर में आएंगे, वो भी किसी मीटिंग को अटेंड करने के लिए। सवाल तो ये है।
नहीं, यहाँ तो खैर वो जाते हैं, उनको पता है कि जब यहाँ आएंगे तो pakistani जो है यानी जो गवर्नमेंट और एस्टेब्लिशमेंट है वो उनकी बड़ी खातिरें करती है, ऐसी बात नहीं है।
खुश हो। हाँ।
हमारे यहाँ से तो आपको शायद पता होगा कि सिंध में और दूसरी जगह पे भी ये अरब शेख आते हैं और उनको वहां से बच्चे तक दिए जाते थे पहले, जो ये ऊँटों पे बांध के ये भगाया करते थे, वो जो ऊँटों की रेस होती थी उसके लिए pakistani बच्चे तक हम बेशर्मी के साथ इन अरब्स को दे दिया करते हैं, और उसको ले जाके चाहे वो बच्चा, जब वो बच्चा चीखता है तो वो ऊंट और तेज भागता है, चाहे वो बच्चा मर जाए कुछ हो जाए। हमारे यहाँ तो हम ये काम भी करते हैं, ये कोई दुनिया से छुपी हुई हमारी हरकत है कि हम वहां पे क्या करते हैं और ये अरब वहां पे क्या करने आते हैं सिंध में सिंध में ये इसी किस्म की रेसें करने आते हैं और हर गलत काम हम करते हैं।
पर एरिया है जहाँ पे pakistani, pakistan में, जी जी, pakistan में ही
तो ये हम हर गलत काम करते हैं। जी।
मेरी खबर के मुताबिक pakistan में ही एक ऐसा एरिया है जो सिर्फ अरब अरबों के लिए है, वो वहां पे आ सकते हैं, इवन pakistani वहां पे नहीं जा सकते, पाकिस्तानियों की एंट्री उस एरिया में बिल्कुल अलाउ नहीं।
हाँ बिल्कुल। और वहां पर हर गलत काम, जिसे हम गलत काम कहते हैं, वो हम करते हैं वहां पे। उनको वहां पे बच्चे भी प्रोवाइड किए जाते हैं, उनको वहां पे छोटी बच्चियां भी दी जाती है, सब कुछ किया जाता है और उसके बाद हम निकलते हैं रियासत मदीना बनाने। ये हमारी जो है ना डबल स्टैंडर्ड्स हैं, ये हमारी असलियत है। हम पैसे के लिए कुछ भी करते हैं। तो अगर हम उन अरब शेख्स को कहेंगे, गल्फ कंट्रीज को कहेंगे कि जी हम आपको कश्मीर ले जाना चाह रहे हैं, तो उनको पता है कि फिर ये हमारी खातिर करेंगे। लेकिन वो जो रोड है वहां से जाने में जो है ना, मैं कह रही हूँ उनकी तबीयत सेट हो जाएगी, वो मेरा ख्याल है आधे रास्ते से ही वापस आ जाएंगे।
ऐसा ही है। मैं आज बड़ी इंटरेस्टिंग गपशप हो रही है और मेरे माइंड में ख्याल आया, एक सवाल आया है, मैं सोच रहा हूँ कि आपसे पूछूं और मैं ये जानता हूँ कि आप ओपनली इसका आंसर करेंगी। क्या वजह है, मतलब मुझे कभी कभी ऐसा फील होता है कि india में जितनी डेवलपमेंट हो रही है, डेफिनेटली हम india pakistan में जो डेवलपमेंट होती है उसके ऊपर वर्क करते हैं, उसके ऊपर ही ज्यादातर वीडियोस रिकॉर्ड करते हैं। आपको फील नहीं होता कि यार सुबह उठते हैं, दोपहर को उठते हैं, शाम को उठते हैं, india साइड से कोई ना कोई डेवलपमेंट देखने को मिलती है और डेफिनेटली हम फिर उसे रिपोर्ट करते हैं, उस पर वीडियो बनाते हैं, और ऐसा ऐसा नहीं फील आता कि यार pakistani हो के सारा दिन india की तारीफ करते रहते हैं? सच्ची तारीफ करते हैं, करनी भी चाहिए, अप्रिशिएट भी करना चाहिए, लेकिन कैसा लगता है कि अपने कंट्री में कुछ डेवलपमेंट हो नहीं रही और हम उनकी तारीफ भी करते हैं, ऐसा ना हो कि हमारे कंट्री में भी डेवलपमेंट होनी चाहिए।
नहीं, बिल्कुल होनी चाहिए और हो सकती है अगर ये जो
तो कैसा आपका कैसा फील फील कैसी आती है एज ए जर्नलिस्ट जब आप ये सब करती हैं, मैं करता हूँ, तो थोड़ा वो नहीं लगता कि यार हमारे यहाँ से भी कोई अच्छी खबर आए, हम उसके ऊपर वीडियो बनाएं, उसके ऊपर प्रोग्राम करें, हम बताएं कि लो जी आज pakistan में ये अचीवमेंट हुई है, इसके ऊपर आज हम प्रोग्राम करने जा रहे हैं।
बिल्कुल। जी हाँ बिल्कुल। अ, लेकिन हमारे यहाँ तो आपको पता है जिस तरह की डेवलपमेंट होती है कि अभी हमारे जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर जो अभी गए हैं, उन्होंने जी एक ऐप बनाई है और आप कहीं अमेरिका और लंदन से बैठ के ना वहां मजार पे चादर चढ़ा सकते हैं। हमारे यहाँ इस किस्म की जो है ना डेवलपमेंट होती है, वहां से बैठ के आप देग चढ़ा सकते हैं। मतलब हमारे यहाँ जो है ना, हमने जहालत में पीएचडी की हुई है, इस वजह से हम इस किस्म की एप्स बनाते हैं। हमारे यहाँ मतलब पैसा हम लगा कर रहे हैं कि जी जो अमेरिका में बैठा हुआ है, जो इंग्लैंड में बैठा हुआ है, जो किसी और कंट्री में इंसान बैठा हुआ है pakistani, वो वहां से ऐप के जरिए क्लिक करेगा और जी वो चादर जो है वो मजार पे चढ़ा दी जाएगी। अरे शर्म नहीं आती इन लोगों को, मुझे तो हैरत होती है कि किस मिट्टी के बने हुए कि इन लोगों में जरा सी शर्म गैरत कोई चीज हमारे अंदर नहीं रही है। ये कोई चीज है आप जो बना रहे हैं और बता रहे हैं दुनिया को कि आप ये कीजिए? मतलब कहाँ पे जो है हम दूसरी कंट्रीज को देख रहे हैं कि वो किस किस्म की डेवलपमेंट कर रहे हैं और हम क्या बना रहे हैं कि जी मजार पे चादर चढ़ा दीजिए और अ, मजार पे देग चढ़ा दीजिए।
ठीक है,
हमारे यहाँ ये होता है। इसके लिए क्या वीडियो बनाए मैंने तो इसके ऊपर बात तक नहीं की है अपनी वीडियो में लेकिन ये कि हमारे यहाँ तो ये काम हो रहे हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है। अगर मैं ही मैं ही आपसे ये सवाल कर देता हूँ और मैं ये समझता हूँ आपके लिए शायद थोड़ी मुश्किल हो जाएगी जवाब देना। मैं आपसे सवाल करता हूँ, मुझे बताएं एज ए जर्नलिस्ट आप क्या जानती हैं pakistan में पूरा एक साल कोई ऐसी डेवलपमेंट इंटरनेशनल लेवल पे जिसे हम जिक्र कर सकें, ये नहीं कि जी गली बनी थी लाहौर के ये इस हल्का में ये गली बनी तो ये डेवलपमेंट नहीं, कोई बड़ी डेवलपमेंट, कोई एयरपोर्ट बना हो या कोई इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके कोई बड़ा काम हुआ हो, तो क्या कहेंगी आप इसके ऊपर?
नहीं, हो सकता है किसी मिनिस्टर ने अपना घर बना लिया हो, किसी पॉलिटिशियन ने अपना घर बना लिया हो, <laughs> लेकिन और कुछ नहीं हुआ होगा।
हाँ, वो तो
कोई पर्सनल प्रॉपर्टी किसी ने ले ली होगी, लेकिन कंट्री के लिए, कंट्री के लोगों के लिए कुछ नहीं हुआ है। ना कोई हॉस्पिटल, ना कोई यूनिवर्सिटी, ना कुछ और, ना कोई लाइब्रेरी। आपने देखा होगा लाहौर में भी, इवन इस्लामाबाद में भी बहुत सी जो बुक बुक शॉप्स थी वो बंद हो गई और उन, उनकी जगह कबाब टिक्के जो है उन वो खुल गए। वहां पे आप कबाब टिक्के खा सकते हैं जाके, लेकिन बुक्स कोई पढ़ता नहीं है, तो उन्होंने लाइब्रेरीज और वो जो बुक शॉप्स हैं वो बंद हो गई है, दो चार ही रह गई हैं। अगर किसी को कोई बुक लेनी होती है तो वो हमें पता है बस एक इधर है एक उधर है, ऐसे करके। तो जहाँ पे आपका ये हाल हो, आप आपकी गवर्नमेंट का, आपकी पब्लिक का, पब्लिक को भी फर्क नहीं पड़ता कि बुक शॉप बंद हो गई है और वहां पे कबाब टिक्के खुल गए, उनके लिए वही सही है। तो वहां पे क्या होगा काम? कुछ नहीं होगा।
वहां पे ये कहा जाता है ना कि भाई अब तो ऑनलाइन हर चीज मिलती है, कोई भी बुक आपने पढ़नी है ऑनलाइन ले ले, हमें क्या जरूरत है लाइब्रेरी में जाने की। हालांकि लाइब्रेरी की अपनी एक अहमियत है, अहमियत के अलावा भी आपको ऑनलाइन वो बुक मिलती भी हो, एक आपका असासा होता है कि भाई ये लाइब्रेरी है, ये बुक शॉप है, पता चलता है कि एजुकेटेड लोग इस सिटी में रहते हैं।
तो आपके ख्याल से हमारे लोग ऑनलाइन बुक्स पढ़ते हैं?